नमस्कार, आप देख रहे हैं Janta Darbar News, चंदन स्वामी के साथ। आज की खबर है यूपी के रामपुर से और मुरादाबाद समेत आठ सीटों पर मतदान की प्रक्रिया का आयोजन 19 अप्रैल को होने वाला है। नामांकन की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। इन दोनों ही सीटों पर समाजवादी पार्टी के बीच दिख रहा है बड़ा घमासान। मुरादाबाद में सपा ने पहले ही पत्र नामांकन पत्र दाखिल करने वाले एसटी हसन के बाद अब रुचि वीरा ने भी सपा के सिंबल पर पर्चा भर चुकी हैं। इसी बीच में रामपुर में सपा की जिला यूनिट में आजम खान को चुनाव बहिष्कार करने का ऐलान किया है। पार्टी ने अनाधिकृत उम्मीदवार दिल्ली के पार्लियामेंट स्ट्रीट स्थित मस्जिद के इमाम मोहिबुल्लाह को उम्मीदवार बनाया है। एसटी हसन ने अपना नामांकन वापस लेने को तैयार हैं, जबकि आसिम रजा का नामांकन जांच के बाद निरस्त हो गया है। यह देखा गया रहा है कि सपा के भीतर की रार उजागर हो गई है। स्टार प्रचारकों की सूची में आजम खान को भी शामिल किया जा रहा है, जबकि शिवपाल यादव को आजम खान को मनाने के लिए सीतापुरा जेल में मुलाकात भी की है। यूपी की सियासत पर नजर रखने वाले पत्रकार पत्रकारों ने बताया है कि आजम खान की रार को काबू करना आसान नहीं है। उनकी स्ट्रेंथ है उनकी अच्छी वक्ता और मुस्लिम समाज को एकजुट करने की क्षमता। अब सवाल यह है कि आजम खान के पास कौन सी सियासी ताकत है जिसके सामने अखिलेश यादव बेबस दिख रहे हैं। यह चुनावी मौसम में एक महत्वपूर्ण ताकत है और अखिलेश यादव अब अपनी मनोबल को बढ़ाने के लिए कोशिश कर रहे हैं।